पश्चिम बंगाल में अपना जमीन को मजबूत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी कड़ी से कड़ी मेहनत कर रहा है। एल मेहनत की हर एक तरीका है, कोई लोग मेहनत करते हैं चतुराई के साथ और कोई लोग मेहनत करते हैं सिर्फ मेहनत करने के लिए। उदाहरण के तौर पर गधा और घोड़ा का मेहनत की बात किया जा सकता है। एल पश्चिम बंगाल का राजनीति समझने के लिए और पश्चिम बंगाल को अपनाने के लिए जो जो चीज करना जरूरी है, भारतीय जनता पार्टी का कामकाज देखकर मुझे लग रहा है ये पार्टी पश्चिम बंगाल में जो मेहनत कर रहा है वह मेहनत घोड़ा का नहीं गधे का मेहनत है। एल भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक जो सोच है यानी उनका बुनियादी ढांचा वह धर्म के आधार पर है, लेकिन पश्चिम बंगाल के राजनीतिक जमीन में धर्म बहुत ज्यादा मायने नहीं रखता है। एल यहाँ प्रतिभा का सम्मान होता है। मैं पश्चिम बंगाल में ऐसा बहुत ब्राह्मण परिवार को जानता हूँ जिन लोगों का लड़की शुरुआत से जो संगीत का तालीम लेता है उस संगीत का नाम नजरुल गीत, जो पश्चिम बंगाल का मशहूर मुस्लिम कवि काजी नजरुल इस्लाम का लिखा हुआ संगीत है। एल मैं पश्चिम बंगाल में ऐसा विधानसभा या लोकसभा भी जानता हूं जहां अधिकतर हिंदू वोटर रहते हुए भी मुस्लिम उम्मीदवार चुनाव जीत जाता है। एल अगर कोई भाजपा शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री ताजमहल को पर्यटन सूची से बाहर रखे और वही भारतीय जनता पार्टी पश्चिम बंगाल में अपना जमीन मजबूत करने की कोशिश करे जहाँ से सबसे ज्यादा पर्यटक ताजमहल देखने जाते हैं, आप इसको क्या कहेंगे? ऐसा गधे जैसा रणनीति लेकर पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी अपना संगठन को कितना मजबूत कर पाएगा मेरे को मालूम नहीं है। एल मैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व को थोड़ा पश्चिम बंगाल को समझने की कोशिश इस लेख के माध्यम से करना चाहता हूं। एल पश्चिम बंगाल के लोगों का एक बुरा आदत है, सौरभ गांगुली जब क्रिकेट खेलेगा सारे लोग मैदान में हाजिर हो जाता है, लेकिन वही सौरभ गांगुली अगर राजनीतिक मैदान में आ जाए तो बहुत कम आदमी सौरभ गांगुली के आसपास दिखाई देगा। इसलिए चतुर सौरभ गांगुली जो पश्चिम बंगाल को बहुत अच्छी तरह जानते हैं, वह भारतीय जनता पार्टी का प्रस्ताव को नकार दिया था कि उनको मालूम है हमारा खेल बंगाल के आदमी जरूर देखेगा, लेकिन जब हम भारतीय जनता पार्टी का झंडा लेकर खड़ा रहेंगे तो हमारे पास वही आदमी नहीं आएगा। एल पश्चिम बंगाल में भारतीय जनता पार्टी का कुछ चेहरा चलचित्र जगत से आए हैं, जैसे रूपा गांगुली लॉकेट और बप्पी लहरी। एल आज भी अगर रूपा गांगुली कोई अच्छा फिल्म बनाए तो वह फिल्म पश्चिम बंगाल में बॉक्स ऑफिस में हिट होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन वही रूपा गांगुली जब भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार होकर चुनाव लड़ा पूरी तरह पराजित हुई। एल पश्चिम बंगाल का राजनीतिक इतिहास थोड़ा पढ़ना जरूरी है। भारतीय जनता पार्टी का आला नेता को एल आजादी के पहले यहाँ कांग्रेस पार्टी का बहुत अच्छा जमीन था, वही जमीन के माध्यम से आजादी के बाद लंबा समय तक कांग्रेस पार्टी का शासन चला। एल कठिन संघर्ष और जन आंदोलन के माध्यम से वामपंथी कांग्रेस शासन को सत्ता से बाहर किया। एल किसान हो, मजदूर हो, मेहनती इंसान हो, सभी को इकट्ठा करके लंबा समय तक आंदोलन के माध्यम से पश्चिम बंगाल में कांग्रेस शासन का समाप्त हुई और वामपंथी शासन आया। एल लगातार चौंतीस साल तक पश्चिम बंगाल की जनता वामपंथी शासन का साथ दिया। एल सन उन्नीस के बाद जब Mamta Banerjee ने जादवपुर लोकसभा केंद्रों से दिग्गज वामपंथी नेता सोमनाथ चट्टोपाध्याय को पराजित किया, उसके बाद से वामपंथियों के खिलाफ Mamta Banerjee की आंदोलन शुरू हुई। पहले कांग्रेस पार्टी के माध्यम से, बाद में Mamta Banerjee अलग पार्टी बनाकर लगातार वामपंथियों के खिलाफ आंदोलन जारी रखा। काफी लंबा समय तक लगातार आंदोलन के माध्यम से 2011 में Mamta Banerjee ने कामयाबी हासिल की। पश्चिम बंगाल की सत्ता वामपंथियों के पास से Mamta Banerjee का तृणमूल कांग्रेस के पास आ गया। एल Mamta Banerjee का एक आंदोलन बहुत नजदीक से देखा, खास करके सिंगूर और नंदीग्राम की आंदोलन। एल ये बात सही है, मैंने तीन मूल कांग्रेस के साथ जुड़ा हुआ नहीं था, लेकिन मेरा राजनीतिक गुरु भूतपूर्व कांग्रेस नेता वर्तमान तृणमूल पार्षद विजय उपाध्याय उस वक्त Mamta Banerjee के आंदोलन में एक सक्रिय सदस्य थे। उपाध्याय जी के साथ साथ रहने के कारण मेरे को मौका मिला था सिंगूर और नंदीग्राम के आंदोलन को नजदीक से देखने का। एल जन आंदोलन किसको कहता है, इसका पता हमें सिंगूर और नंदीग्राम के आंदोलन से ही पता चला। एल उम्र के चलते हम लोग 60 के दशक और 70 के दशक में वामपंथी आंदोलन नहीं देखा। हम लोगों का उम्र के नज़र में Mamta Banerjee का जन आंदोलन रूबरू देखने को मौका मिला। एल इसलिए मैं भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय नेतृत्व को सलाह देना चाहता हूं, पश्चिम बंगाल का राजनीतिक जमीन को अगर सही मायने में समझना है तो यहाँ का राजनीतिक इतिहास का अध्ययन कीजिए। एल नंदीग्राम आंदोलन के दौरान एक बार विजय उपाध्याय जी के साथ Mamta Banerjee का गाड़ी का काफिला में सफर किया था। उपाध्याय जी Mamta Banerjee का गाड़ी में थे और मैं पीछे काफिला में विजय उपाध्याय जी का गाड़ी में था। एल उस दिन काफिला चलते चलते सच्चाई के साथ आप लोगों को मैं आज कह रहा हूं, खेत खलियान से निकलकर बुजुर्ग महिला किसान दौड़ दौड़ के सिर्फ और सिर्फ Mamta Banerjee को देखने के लिए आ रहा था। एल मुझे मालूम नहीं है कितने लोग इस तरह का जोश है रूपा गांगुली, बप्पी लहरी या लॉकेट जी को देखने के लिए आता है। सच्चाई और इतिहास को गवाह रखते हुए कहता हूं, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय कर्म सूची धर्म के आधार पर निर्धारित है। मैं ये निश्चित कर सकता हूं, आने वाला 20 बटा 25 साल पश्चिम बंगाल की राजनीतिक जमीन पर भारतीय जनता पार्टी का कामयाबी दूर दूर तक संभव नहीं है। अल यहाँ का जनता राजनीतिक क्षेत्र में इतना आसानी से किसी को सत्ता नहीं देता है। अगर ईमानदारी में धर्म छोड़कर बुनियादी समस्याओं को लेकर जन आंदोलन भारतीय पार्टी द्वारा किया जा सकता था तो कुछ बात का उम्मीद रहता, लेकिन धर्म के नाम पर राजनीति भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय मजबूरी है और पश्चिम बंगाल का जमीन पर धर्म के नाम पर राजनीति का खेती संभव नहीं है। इलाज मैं और एक बार मैं कहना चाहता हूं, घोड़ा भी मेहनत करता है, गधे भी मेहनत करता है। यह एक निष्पक्ष विचार है, कोई भी राजनीतिक दल के साथ मेरा कोई संबंध नहीं है। मैं इतिहास के साथ साथ वर्तमान परिस्थिति के ऊपर ये लेख लिखा।